घर से बाहर निकल जाओ और कहीं दूर जाकी अकेले, कहीं किनारे पे एक बात राम से बैठ के सोचो इस जिन्दी के सफर में जो सफर में आप जी रहे हो, यहाँ पे कोई किस्ये का नहीं होता यह बात आप जानती हो घर वालों को आपकी काम्याबी से मतलब है, माबापको आपकी सफलता से मतलब है, वो आपकी काम्याबी की रहा देख रहे है गर्फ्रेंड या फिर आपके दोस्तों को आपके पैसो से मतलब है बतलब हर कोई आपके काम्याब होने का ही रहा देख रहा है जिसे देखो हैं आपसे उमीदे लगाया बैठा है एक दिन जब ये उमीदे पूरी नहीं होंगी फिर वहाँ पे काम खराब हो जाएगा आपकी वैलू आपके इजज़त और आपका प्यार सब कुछ साथ छोड़ जाएगा फिर उस दिन आप अपने आपको कोस होगे उस दिन फिर अपने आपको बलेम करोगे अपने वक्त को अपने हालात को लेकिन तब कोई फायदा नहीं होगा इसलिए जिन्दगी में इन बातों पे विचार करने का वक्त अभी है कुछ करने के लिए वक्त अभी है दिन रात सपनों में अपने आपको जोग देने का ये वक्त अभी है ये वक्त कल नहीं आता, ये वक्त परसों नहीं आता, ये वक्त अभी है तो फिर भला समय को बरबात करने के पीछी का क्या मतलब है जो सच है आप जानते हो जो बहाने हो आप ही बनाते हो ये किसी और को नहीं आप खुद को दोखा दे रहे हो सोचो इस बात को बिचार करो अगर सवाल का जवाब मिल जायो तो फिर लोट आओ घर को और फिर लग जाओ किसी भी तरह से अपने आपको कामियाब बनाने में अपने आपके लिए कुछ करने में अपने कल को बैतर बनाने में और अपनी तकदीर खुद लिखने में क्योंकि ये बात सच है कि यहाँ पे कोई किसी का नहीं होता सबकी एक अपनी जिन्दगी है सब अपनी जिन्दी को अपनी हिसाब से जीना चाहते है यहाँ पे किसी का कोई भरोसा नहीं इसलिए अपने आपको कामियाब बनाने जो आपके जिम्मेदारी है उस पे ध्यान दो यह जरूरी है बहुत जरूरी है इसको छोड़के अगर कोई भी चीज आपको जुरूरी लग रही है तो फिर वो बेकार है सफलता के रास्ते में आने वाले हर एक चीज का त्याक कर दो अपने आपको हर एक चीज छोड़ दो कितना भी दुख है जेलो लेकिन हर हाल में कैसे भी करके अपने आपको काम्याब बनाओ तरीके ढूड़ो सोच के विचार के मेहनत करके लेकिन फेल भी हो गए तो लोग भाने से जादा आपके हालाद देखेंगे लेकिन हर हाल में आपको काम्याब होना ही पड़ेगा